हिमाचल परदेश की तमाम बड़ी खबरों पर आप से चर्चा करेंगे और सबसे पहले इस बुलेटन की सुरुआत करेंगे सुखु सरकार के पहले बजट को लेकर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंग सुखु ने अपना पहला आम बजट आप विधान सवा में प्रस्तूत क हलां कि भारतिय जन्ता पार्टी का आज भी विरोध प्रदर्शन जारी रहा और विरोधी दल के तमाम भारतिय जन्ता पार्टी के विधाएक आज काले भिल्ले लगाकर सद्न में पहुँचे बेराल मुख्य मंत्री सुकविंदर सिंग सुकू की बात करें तो मुख्य मंत्री लेक्ट्रिक भान में विधान सबा पहुंचे आर्थिक बधाली पर पूर्व सुरकार को नोने जवर्दस्त कोसा और कहा कि पूर्व सुरकार पर बेतहासा कर्ज लेकर परदेश को डुबा द कहा असल में विवस्ता परिवर्त नहीं और विवस्ता का ये आलम बन चुका है मुख्या सचिब ने हाला कि विजली बोर्ड के सेकरेटरी को बुलाया और पूछा की इस तरह की विवस्ता की हुएं लेकिन बाद में पता चला कि विधान सबा का अंत्रिक मामला है इसमें कि अन्पियस के लिए केंदर में फसे आठ हजार करोर को दिलवाने के लिए पूरी तरह से एक जुटता से काम करें उन्होंने भाजपा से भी अनुरोद किया मंडी एरपोर्ट की एक हजार क्रोर की रासी केंदर से मांगए इस पर भी मुख्यमंत्री ने अबान किया केंद 2999 करोड यानि की अब समझना ये बहर जरूरी होगा जिस परकार से समुचा पुर्देश इस समयास लगाए बैटा चाहे करमचारियों की बात हो दूसरे वर्क की बात हो कि मुख्यमंत्री हमेरा हत क्यों नहीं दे रहे हैं और उसके पीछे बड़ी बजा है रजस्व प्रा ये 9900 करोड का रजस्व घाटा यहाँ पर समझना जरूरी है क्योंकि 9900 करोड हमें लोन लेना पड़ेगा इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 9600 करोड अगर यहाँ पर रजस्व घाटा है तो इतना लोन हमें RBI से लेना पड़ेगा ओपन मार्केट से लेना जिसमें हमारी इंकम जैसे का जाता कि आमदन आमदन चवनी खर्चा खर्चा रुपईया यहां पर बिल्कुल यह कहवच रिचार्थ होती है जिस परकार से रजसर प्राफ्तियां कम हैं लेकिन रजसर ब्याई ज्यादा है अब इस राज कोशिय घाटे को 9900 रुपई की अब में हमें रिल लेना पड़ेगा लिए प्रदेश की जीडिपी की बात करें तो चार दसमलब छेख फीजदी जीडिपी है सो रुपई इस परकार से हमने लिए सो रुपई पे चब्वीस रुपई बेतन पर जाएगा सोला रुपई पेंशन पर जाएगा और ब्याज की अद होंगे यानि कि सो रुपई जो बजट का प्राफधान है उसमें सिर्फ 29 पैसे हमारे पास होंगे जिसमें नई स्कीम जलाई गई हैं जिसमें नई योजना हैं जिसमें रख रखाब है यह स्टेट की ड्वेलमेंट्स की बात है सिर्फ 29 रुपई यहां पर है सुकु सरकार ड्रinals राजीव गांदी गूवेंट मेडल डेड़रंग स्कूल है मुक्खे मंतरी शुकासरे योजना है मुक्खे मंतरी विद्यार्थी प्रोथ्सान योजना ऑव फ्रेंए इसके लाइवा क्रिसी विकास यendas के विस्तार को लागा योजना है मुक्खे मंतरी लगु दुका आपने बजट में तेरा नई योजनाएं यहां पर बजट में शामिल की हैं जिसमें आने बाले हिमाचल प्रदेश की दसा और दिसा उसकी तकदीर और तस्वीर साफ होती आपको सपस्दिखाई देगी बजट के मुख्यांस देके तो 53,413 क्रोड का ये बजट है जिसका कार 31 मार्च 2026 तक हिमाचल प्रदेश को हरित राज्य बनाया जाएगा प्रेटन विकास को प्राथमित्ता वर्ल्ड क्लास टेकनोलजी की स्वास्ते सेबाएं सिक्षा में गुनवत्ता वा सुधार के लिए नहीं पहल समाजिक सुरक्षा दाइरे का विस्तार किया जाएगा क्र पर जरूर उन पर फोकस किया गया है तिरिक्त संसादन को जुटाने का परसा भी रखा गया है आए बढ़ाने के लिए सराब पर यहां पर दूद सेस लगाया गया है पती बोतल 10 रुपे सेस बसूला जाएगा यानि कि हिमाचल प्रदेश में सराब माफ कीजिएगा महंगी होगी लेकिन इस एबज में दूद सस्ता होगा क्योंकि यह पैसा मिल्क प्रोडेक्शन पर लगाया जाएगा इस कदम के बाद सराब हिमाचल प्रदेश में महंगी जरूर होगी लेकिन इसमें सरकार ने जिस प्रकार से इसके लिए नई एकसाइज पोलसी लाई है उसमें यह दावा किया जा रहा है कि इसमें रेवन्यू बढ़ेगा जिस प्रकार से मुख्यमंत्री ने अज अपने बज़ट भासन में करा कि करीब 32 फीजदी का हाइक हुआ है इस प्रकार की पोलसी को लाने से बज़ट में सरकारी निजीक शेतर में एक लाख दस हजार नोक्रिय लाई गी है 500 क्रोर की घोशना मिल्क प्लांट स्थापित होंगे ये कहा गया है मजूदा मिल्क प्लांट अपग्रेड किये जाएंगे बे सारा पस्मों की जानकारी को एप डेबलब होगा सडकों से बे सारा पस्मों को हटाना सरकार की प्राथमित्ता रहेगी मचली पालको के लिए जिस प्रकार से पहले जिकर कर चुगे कि 101 करोड का बजड का प्राबधान ने सुका असरे गठित किया गया हर महिने 4,000 रुपे मिलेंगे 27 साल तक के तमाम अनाथ बच्चे बच्चों के लिए Children of State स्टेट के रूप में उन्हें शामिल किया जाएगा अनाथ बच्चों को प्रोफेशनल स्कोर्स राज्य सरकार करवाएगी साल में एक बार हवाई आतरा तीन थ्री स्टार होटल में उनके ठैरने की विवस्ता होगी विद्वा पेंशन के लिए आयू सीमा डिव्यांगो को भ बिजली पानी फ्री दिया जाएगा महिलाओं को पंदरा सो यह सबसे महतर पूर्ण की मुख्यमंत्री सुगविंदर सिंग सुखू की बात की जाए तो दस चुनाबी गरंटी एसमें सरकार के लिए प्राथ मिक्ता हैं जिसमें दो गैरेंटीज का मुख्यमंत्री ने आज हिमाचल परदेश की महिलाओं को यह रासी दी जाएगी पंदरा सो रुपे दिये जाएंगे और इसका चैन समाजिक न्याय इदमाधिकारिता विभाग ने कर लिया है जून महिने से बजट में मुख्यमंत्री नहीं का लेकिन जिस परकार की शुर्वाती दोर पर यह मुख्यमंत्री से बाद में भी पूछना चाहा और इसे लेकर विस्तार से जब चर्चा हुई तो पता चला कि इसमें दिक्तर ऐसी महिलाएं हैं जिने एक हजार रुपे पेंशन पहले दी जा रही है यानि कि उनके पांसो रुपे बर जाएंगे उन्हें एक हजार के स्था को रिजाने की कोशिश की है क्योंकि यहाँ पर जितनी भी मेधावी हिमाचिल प्रदेश की 25,000 यहाँ पर चात्राएं होंगी उनको इलेक्रिक स्कूटी के लिए 25,000 रुपे की सब्सीडी की घोषना बजट में की गई है लैंसीरिंग एक्ट में भी बेटियों को हिस्सेद स्टाफ होंगे और इस साल से रोट सजरी भी सुरू की जाएगी इस पर 100 क्रोर का प्रावधान किया गया है हर विधान सवाक्षेतर में अधर स्वास्य संस्तान विक्षित किया गा और मुख्यमंतरी की बजट स्पीच में जिस पकार से हेल्थ को आज फोकस किया गया जूक स्टाफ होगा डॉक्टरस होगे नर्सिस होगी तमाम बिवस्ताएं लग होगी चोबिस घंटे वहाँ पर से वाइं दी जाएंगी प्रेट्र विकास पर भी फोकस किया गया सबी जिला में हैलिपोर्स से जुडएंगे कांग्रह हवाईपटी का विश्तार किया जाएगा हुमी का चेहन भी कर लिया गया है कांग्रा जिला को टूरिजम प्राने का बजट में एलान किया गया बजट में इलान किया गया और कैपिल बनाने के लिए । प्रप आर्टार्टन पीयार करेंगे मुख्य मंतिरी ने उन्हीं पंचाइतें, ग्रीन पंचाइतें बनेगी, सभी पंचाइतें 4G इंटरनेट सेवाओं से जुड़ेंगी, Optical Fiber विछाई जाएगी, और इसके साथ हिमाचल Model State for Electric वहनों के रूप में विक्सित किया जाएगा, पूरी दुनिया में हिमाचल पुर्देश को इलेक्टर वहिकल्स के लिए जाना जाएगा, ताकि सब कुछ हरा हरा हो, मुख्यमंत्री हर्याली लाना चाहते हैं, HRTC की 1000 बसें, इबसों में शिफ्ट की जाएगी, जो इसमें बसे चल रही हैं, इनको इबसों के मादियम से इलेक्टरोनिक वहिकल्स में इनको शिफ्ट कर दिया जाएगा, और नदोन और शिमला में इबस डीपो बनेंगे, हमिरपुर में 10 करोर से बस डीपो बनाया जाएगा, सभी सरकारी ऑफिस, इपोर्टल से जुड़ेंगे, राजस्य विवाग में ओनलाइन रिजिस्ट्री की सुबिदा दी जाएगी, मनरेगा ध्यारी 28 रुपे बढ़ाई गई है, 2012 से 240 रुपे करने की मुख्यमंत्री ने घोशना की, जन जाती एक्षेत्रों में 266 रुपे से 294 रुपे यहाँ पर ध्यारी करने का एलान किया गया, 9 लाख मनरेगा मुझदूरों को भी इसका सीधा लाब होगा, सरकार 100 क्रोर का तिरिक्त ब्याय बहन करेगी इस पर, 15 स्रेणियों के करमचारियों का यहाँ पर इंक्रिमेंट दिया गया है, आंगनवाडी वर्कर्स को 500 रुपे बढ़ाए गए हैं, अब उन्हें 4500 रुपे मान दे प्रतिमा मिलेगा, मिनी आंगनवाडी को 6000 साहिकाओं को 42 रुपे मिलेगा, आशा वर्कर्स को भी 42 सो रुपे मिलेगा, वाटर कैरेर की 500 रुपे की ब्रिदी के साथ अब 400 मिलेगा, पंप अपरेटर को 6000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे, SMC टीचर के भी 500 रुपे बढ़ाने की मुक्यमंतरी ने बज़र स्पीच में घोशना की, और इसी तरह से सरकारी धिहाडी अब 375 रुपे की गई है, 25 रुपे मजदूरों की धिहाडी बढ़ाई गई है, आउट्सोर्स करमचारियों के लिए मुक्यमंतरी पर आउट्सोर्स करमचारियों को बज़ट में, कुछ ना कुछ उनका खुलासा जरूर करेंगे, और साथ में नगर रिग महापोर को 5,000 मान दे बढ़ेगा, महापोर को 20,000 रुपे प्रतिमा मिलेंगे, उप महापोर को 15,000 रुपे मिलेंगे, काउंसलर को 7,000 रुपे मासिक मान दे दिया जाएगा, नगर परिशाद अधेक्ष को अब 8500 उपाधेक्ष को 7000 पार्षद को 3500 रुपे प्रतिमाह मान दे दिया जाएगा नगर पंचाइद प्रधान को 7000 उप्रधान को 5510 को 3500 रुपे दिया जाएगे यहाँ पर निवेशकों को खीचने के लिए मुख्यमंतरी सुकु इंदर सिंग्सुकु ने सिंगल विंडो सिस्टम खत्म कर दी है Bureau of Investment Promotion के सेल खुलेगा और यह ब्यूरो के तैत नई उद्योग नीती हाँ पर लाई जाएगी ताकि हिमाचल प्रदेश में इस ब्यूरो के अंदर तमाम काम चुटकी में किये जा सके विरोजगार युवाओं को 500 रूट पर ई-बहान मिलेंगे प्राइवेट ई-बस, ई-ट्रक खरीदने पर 50 फीस्दी सबसीडी दी जाएगी सोलर प्रजेक्ट लगाने पर 40 फीस्दी सबसीडी दी जाएगी यूथ के लिए मुख्यमंत्री रोजगार संकल प्योजना लाई गई है विदेश में रोजगार की दिरिश्टी से स्रम एबम रोजगार जुरूरी ट्रेनिंग देने का सरकार ने अब पर एलान किया है युवाओं को अग्रेजी भासा का भी परसीक्शन दिया जाएगा यानि कि जिस परकार से तमाम हिमाचल प्रदेश का यूथ इंप्लोईमेंट के लिए विदेशों में जाता था अब ये काम दूताबास के साथ मिलकर हिमाचल प्रदेश की सुखविंदर सिंग सुखु सरकारे करेगी ये बजजट में बात कही गई है एक हजार ने लोक मित्र केंदर एस्टेबलिस होंगे लोक मित्र केंदरों की कुल संक्या छे हजार हो जाएगी नई बागवानी नीती की घोशना एक हजार दोसो बानुए क्रोर के सीवा प्रोजेक्ट से बागवानी विकास प्रोजेक्ट से पंद्रह हजार बागवान लाभांबित होंगे बागवानों के लिए C.A. स्टोर सुभीदा मिलेगी छे स्तानों पर इन्हें स्तापित किया जाएगा ड्रेगन फूर्ड नए फूलो नए फलों के लिए नए फलों के उत्पादन के लिए इस पर फोकस रहेगा अन्य प्रमुक घोष्णाओं की बात करें सडग दुरुगटनाओं को रोकने के लिए प्रमुक शहरों में सैफ कोरिडॉर बनेगे सड़कों को सुरक्षित बनाने पर फोकस किया जाएगा 1700 नई सड़कों का निर्मान हिमाचल परदेश में होगा अब डू लेन सड़कों को फोर लेन बनानेगी तैयारी सड़कार करेगी शिमला मटोर हाईवे फोर लेन किया जाएगा लेंड सलाइट घटनाएं रोकने के लिए ग्रीन कबर अभ्यान चलेगा इसके लिए 250 हेट्र जमीन का चैन किया जाएगा परवानू नालागार कोरीडोर बनेगे यानि कि इन कोरीडोर में सिर्फ ग्रीन इन में इलेक्ट्रिक वहिकल चलेगे जिसमें परवानू नालागार उनना हमिरपूर अंब नूर पर दूसरा कोरीडोर पांता नहान शिमला शिमला विलासपुर हमिरपूर चंबा तीसरा कोरिडॉर मंडी पढ़ान कोड मनाली के लॉंग नैशनल हाइवे ग्रीन कोरिडॉर के तोर पर इन्हें विक्सित किया जाएगा और इनमें 100 फीजदी बहान अन्य शहरों पंचाइतों में जल गुणवत्ता पर राज्य सरकार काम करेगी चोटे वेपारियों को कम भ्याज पर लोन की सुविदा दी जाएगी भरतियों की बात करें 25,000 तमाम विभागों में और 90,000 प्राइबेट सेक्टर में सुखु सरकार में पहले एक साल में 1,10,000 नोक्रियां देने का अपनी बजट स्पीच में अलान किया है इस पूरे बजट को लेकर नेता प्रतिपक्ष जैराम ठाकूर मीडिया से रूबरू हुए और उन्होंने इस बजट पर जमकर भढ़ास निकालते हुए सुखविंदर सिंग सुखु के इस बजट को नकारा कोसा उन्होंने का धिक्तम योजनाय बंद कर दी है पूर मुख्यमंत्री ने का कि राज्य सरकार के इस पहले बजट में सहरा योजना का जिक्र नहीं है और इस योजना का जिक्र नहीं होने से अब लोगों को सहरा की रासी नहीं मिलेगी इस पर भ्रम की स्थिती पैदा हो गई है संसे की स्थिती पैदा हो गई है ग्रीनी योजना का जिकर नहीं किया गया है या फिर हिंकेर का जिकर नहीं किया गया कैसी कई ऐसी योजना हैं जिन योजनाओं का यहाँ पर जिकर नहीं है तो जैराम ठाकुर ने कहा क्या हम समझे कि मुख्या मंत्री सुकविंदर सिंग सुकु ने तमाम उन योजनाओं को ब स्मय लगेगा एक रुपे में केबल 29 पैसे विकास के लिए खर्च होंगे कैसे हो पाएगा प्रदेश का विकास ये जारम ठाकुर ने सुवाल उठाया है